छत्तीसगढ़ में कोरोना का ग्राफ रुकने का नाम नहीं ले रहा है। अब तो संक्रमण एक लाख के पार हो चुका है, वहीं मौत का आंकड़ा भी करीब एक हजार के आसपास है। कोरोना की लड़ाई में प्रशासन और शासन दोनों ही मुस्तैद हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो इसे कोरी अफवाह मानकर घर से बाहर बेपरवाह घूम रहे हैं और वायरस को फैलाने में साथ भी दे रहे हैं। ऐसे में अब छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य विभाग और महिला आयोग ने कोरोना के प्रति जागरूकता को आम नागरिकों तक पहुंचाने के लिए एक बृहद कार्यक्रम की शुरुआत की है, जिसके तहत तीन वाहनों में महिला कार्यकर्ताओं द्वारा शहर भर में भ्रमण कर लोगों को माइक के माध्यम से जागरूक किया जाएगा। महिला कार्यकर्ता शहर के अलग-अलग क्षेत्रों में जाकर कोरोना से बचाव के प्रति जागरूकता मुहिम छेड़ेंगे। आम लोगों को माइक सेट के माध्यम से ही मास्क पहनने, सोशल डिस्टेंसिंग अपनाने और समय-समय पर हाथ धोने के साथ ही सैनिटाइजर का उपयोग करने संबंधी जानकारी देंगे। यह जागरूकता अभियान शहर में पाँच दिनों तक लगातार महिला कार्यकर्ताओं द्वारा किया जाएगा, ताकि शहर के आम लोग जागरूक हों और कोरोना से जंग जीतने में सभी सफल हों। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष डॉक्टर किरणमयी नायक ने बताया कि अब तक की जानकारी के मुताबिक सबसे ज़्यादा कोरोना संक्रमण से पुरुषों की मृत्यु दर सबसे अधिक है, वहीं महिलाओं का मौत का आंकड़ा काफ़ी कम है। इससे समझा जा सकता है कि महिलाएं घर में रहकर सुरक्षित हैं, वहीं पुरुष सुरक्षा को बेपरवाह कर कोरोना वायरस को आमंत्रित कर रहे हैं। ऐसे में जिस घर में पुरुष कोरोना संक्रमित हो रहे हैं, उस घर के अलावा आसपास के क्षेत्र में भी वायरस आसानी से फैल रहा है। यही कारण है कि प्रदेश में मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। इसलिए महिला आयोग और स्वास्थ्य विभाग दोनों मिलकर महिलाओं को ही आम नागरिकों के बीच भेजकर उन्हें जागरूक करने की कोशिश कर रही है, जिससे पुरुष वर्ग में ज़्यादा जागरूकता आए और वे प्रशासन के निर्देशों का पालन करें और सुरक्षित रहें।
स्वास्थ्य विभाग और राज्य महिला आयोग के माध्यम से एक अवेयरनेस कार्यक्रम पाँच दिन तक अभी रायपुर शहर में चलाने की योजना के तहत आज शुरुआत की गई है। और इस योजना के माध्यम से जो बात बताई जा रही है वह यह है कि इस पूरे कोरोना लॉकडाउन के दौरान कोरोना पीड़ित और मृत लोगों में पुरुषों की संख्या इकहत्तर प्रतिशत है और मृत महिलाओं की संख्या केवल उनतीस प्रतिशत है। तो कहीं ना कहीं महिलाएं कोरोना के अवेयरनेस के मापदंडों को पूरा करने में ज़्यादा जागरूक हैं, परंतु एक पुरुष के मृत होने से उसके परिवार के पूरे लोग प्रभावित होते हैं। तो हमारी कोशिश है कि ये महिलाएं कोरोना का अवेयरनेस कैंपेन को चलाएं और लोगों को अपील करें कि अपनी सुविधा का, अपनी सुरक्षा का ख्याल उनको खुद रखना होगा। तो आज ये चार से पांच गाड़ियों में माइक लेकर के पूरे रायपुर शहर में भ्रमण करेंगी और कल से लगातार अलग-अलग दिशाओं में करेंगी। आज एक मार्च पास्ट की तरह चार पांच गाड़ियां एक साथ निकल रही हैं और कल से अलग-अलग विधानसभावार ये गाड़ियां घूमेंगी और लोगों, लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग और अपनी सुरक्षा, मास्क, इन सारी चीज़ों के लिए मोटिवेट करेंगी।
रायपुर सहित छत्तीसगढ़ में नौ जिलों में जिला प्रशासन ने संक्रमण के बढ़ते नज़र लॉकडाउन की घोषणा की थी। अब लॉकडाउन को जिला प्रशासन ने समाप्त कर दिया है, लेकिन लॉकडाउन कोरोना वायरस को रोकने के लिए स्थायी समाधान नहीं है। इसके लिए आम लोगों को फिजिकल डिस्टेंसिंग, मास्क का उपयोग, हाथ धोना और सैनिटाइजर का प्रयोग करना अधिक कारगर साबित होगा। यही कारण है कि महिला आयोग और स्वास्थ्य विभाग इस जन जागरूकता अभियान के तहत लोगों को और अधिक जागरूक करने की पुरजोर कोशिश में लगी हुई है, ताकि मौत का आंकड़ा कम हो और सभी स्वयं भी सुरक्षित रहें और दूसरों को भी सुरक्षित रखें। यही ध्येय वाक्य के साथ यह जागरूकता अभियान पाँच दिनों तक शहर के सभी क्षेत्र में जाकर लोगों को जागरूक करेगी। desh tv के लिए रायपुर से स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।